So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे TATA MOTORS के साथ। TATA MOTORS की अगर हम बात करें तो 977.30 रुपीज़ के अराउंड तक स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। और वही अगर आप देखो तो काफ़ी बड़ा गैप डाउन मॉर्निंग से हमें देखने को मिला है। स्टॉक में जो गिरावट रही है वो लगभग 58.50 रुपीज़ तक की रही है। काफ़ी बड़े फॉल जो है स्टॉक ने यहाँ पर बताने स्टार्ट कर दिए हैं। और वही अगर देखें जो आज का लो है नौ सौ इकहत्तर रुपये का इसने लो भी लगाया था और कंटिन्यूसली स्टॉक जो है गिरता जा रहा है। गिरावट के पीछे के रीज़न कई सारे हैं और स्टॉक में जो सपोर्ट है वो काफ़ी हद तक नीचे है। तो यहाँ पर मेन जो पॉइंट है, जो गिरावट के पीछे का जो मेन पॉइंट है वो है UBS. Tata Motor shares flung over 5% after UBS maintains sell with target of 825 rupees. तो 825 रुपए का टारगेट जो है यहाँ पर यूबीएस की ओर से दिया जा रहा है। बिल्कुल इनकी ओर से सेल रेटिंग यहाँ पर दी जा रही है। Tata Motor shares has already fallen twelve पर, uh, 12% from its record high. बिल्कुल अपने रिकॉर्ड हाई से ऑलरेडी गिर चुका है। और यहाँ पर गिरावट के पीछे का यूबीएस का क्या मानना है, इस रेटिंग के पीछे इनका रीज़न क्या है, सेल रेटिंग के पीछे का रीज़न क्या है। तो यूबीएस कहता है कि in its note expressed concern about Tata Motors British subsidiary Jaguar Land Rover, uh, highlighting the increased discount on its premium model. तो यहाँ पर जो इनके जो बड़े-बड़े प्रीमियम मॉडल्स हैं, जैसे जेएलआर, तो इनके ऊपर यहाँ पर अच्छा खासा मार्जिन नहीं कमा पा रहा है डिस्काउंट के तो, तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ है। और इनका मानना है कि ये स्टॉक जो है लगभग 20% और गिर सकता है, 20% ये शेयर जो है और गिर सकता है। तो ऐसी चीज़ें इनकी ओर से पॉइंट जो है सामने दिए जा रहा है। तो एक बड़ी चीज़ हमें देखने को मिलती है। JLR discount and showing demand. UBS, uh, UBS question at, uh, whether investors should be worried about the increasing discount on JLR vehicle, specifically on models like the Defender, Range Rover and Range Rover Sport. Will this premium vehicle have helped boost JLR average selling prices? Demand for this, uh, model is showing seeing a slowing down. तो ये धीरे-धीरे गिर रहा है और मार्जिन का जो रिस्क है जेएलआर में काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो एक चीज़ें जो है, यूबीएस की ओर से कही जा रही है और यही एक बड़ा रीज़न है टाटा मोटर के गिरने का।
बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें ये शेयर गिरते जा रहा है, इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। और वही अगर आप देखो तो यहाँ पर और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिन्हें डिस्कस कर लेते हैं। पिछले दो या तीन दिन के अंदर अंदर ये न्यूज़ रही है। आ, ये दस तारीख की न्यूज़ है। TATA MOTORS ने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल मॉडल जो है नेक्सॉन पंच के ऊपर लगभग यहाँ पर प्राइजेस जो है कट किए हैं, Punch by up to three lakh. तो यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं इन्होंने अपने जो प्रोडक्ट्स है इनके ऊपर यहाँ पर कहीं ना कहीं प्राइजेस जो है यहाँ पर डाउन किए हैं, तो इनकी ओर से ये चीज़ें भी कही जा रही है। और वही अगर देखें Punch EV is available at discount 1.20 lakh. Tiago prices have been cut by forty, forty thousand के अराउंड तक यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, सॉरी फोर थाउजेंड के अराउंड देखने को मिलता है। और additional price reduction Tata EV offering six month free charging over five thousand five hundred Tata power charging points across India. तो ये चीज़ें जो इनकी ओर से कही जा रही है, जो फेस्टिवल ऑफ कार्स है उसके तहत यहाँ पर ये चीज़ें चल रही है, इकतीस अक्टूबर तक ये रहेगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो डिस्कस कर लेते हैं, CCI approves Tata Motors finance merger with Tata Capital. तो यहाँ पर अगर देखें TATA MOTORS फाइनेंस मर्ज होने, होने वाला है टाटा कैपिटल की, टाटा कैपिटल में, आ, जिसके तहत यहाँ पर अगर देखें जो डिस्काउंट यहाँ पर दिया जा रहा है, सॉरी जो अप्रूवल यहाँ पर दिया जा रहा था सीसीआई की ओर से वो फाइनल हो गया, अप्रूवल इनकी ओर से दे दिया गया है। Competition Commission of India on Tuesday announced that it had approved the merger of Tata Motors Finance with Tata Capital. The merger announced in uh, June, बिल्कुल जून में अनाउंस हुआ था, will see Tata Capital issues its equity shares to uh, the shareholders of Tata Motors Finance, resulting in Tata Motors effectively holding 4.7% uh, stake in merge. तो यहाँ पर जो ये मर्ज होगा उसमें TATA MOTORS की बड़ी हिस्सेदारी होगी और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें लगभग 4.7% जो है ये होल्ड रखेगा। तो एक बड़ी चीज़ है, सीसीआई ने बिल्कुल अप्रूव कर दिया है जो प्रपोज यहाँ पर रखा था, तो इसके एक बड़ी चीज़ हमें ये भी देखने को मिल जाती है। तो TATA MOTORS में कुछ अच्छे पॉइंट्स भी है, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी है, बट जो यूबीएस की ओर से रेटिंग दी जा रही है इस वजह से स्टॉक में काफ़ी बड़े फॉल जो है हम देख रहे हैं, काफ़ी बड़ी जो गिरावट है हम यहाँ पर देख रहे हैं। और यहाँ पे जो लेवल्स है, लेवल्स क्या कहते हैं TATA MOTORS में, तो इसके ऊपर भी आपको फोकस करना चाहिए। तो पॉइंट को आपको नोट यहाँ पर कर लो कि डाउन साइड की ओर से अगर आप देखो तो टाटा मोटर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहा था। एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है इस पर्टिकुलर शेयर ने शो किया है। ऊपर से भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिलता है। तो एक रेंज यहाँ पर शेयर में अगर देखें काफ़ी टाइम से देखने को हमें मिल रही थी।
फिर उसके बाद ब्रेकआउट देने की कोशिश की, नए हाइज भी लगाए, बट सडन एक फॉल देखने को हमें मिला। फिर ऊपर की ओर गया, फिर सडन फॉल आ गया, तो एक गिरावट रही है। और यहाँ पे अगर देखें जो लेवल ऊपर से रेजिस्टेंस का काम इसने पहले किया है, उसी लेवल से स्टॉक में अगर आप देखोगे तो एक बड़े फॉल देखने को हमें मिल जाते हैं। एक बड़ी गिरावट जो है स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। और साथ ही आ, कह सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ट्रेड लाइन है जिसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, इस ट्रेड लाइन का भी ब्रेकडाउन रहा, तो अब शेयर जो है धीरे धीरे डाउन आने की कोशिश कर रहा है। और यूबीएस का मानना है कि स्टॉक 825 तक आएगा, बट यहाँ पर जो मेन सपोर्ट यहाँ पर नज़र आता है वो 900 के अराउंड तक का नज़र आ जाता है, क्योंकि 900 रुपये के लेवल पे अगर आप देखो पहले भी ये स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया, तो उम्मीद है कि यहीं पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा। बट अगर 900 का लेवल ही ब्रेक कर दिया तो स्टॉक में और बड़ी गिरावट आ सकती है। 825 तक ये स्टॉक नहीं रुकेगा, इसमें जो फॉल है वो काफ़ी बड़े हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कहीं पर भी आपको सपोर्ट नज़र नहीं आने वाला है। हालांकि हम कह सकते हैं कि ये वाला एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है आठ सौ अट्ठावन के अराउंड तक का, बट अगर 900 का लेवल ब्रेक होता है तो ये मान लीजिए कि यहाँ पर स्टॉक काफ़ी टाइम से एक रेंज बना रहा था, ठीक है, एक रेंज के अराउंड ट्रेड हो रहा था। ये रेंज ही अगर ब्रेक हो जाती है तो स्टॉक में काफ़ी बड़ा फॉल आ सकता है, तो इसके बारे में आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो ये काफ़ी हद तक आईएमपी चीज़ है, काफ़ी हद तक क्रूशियल लेवल पर जो है TATA MOTORS यहाँ पर खड़ा है। और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर देखें बिल्कुल स्टॉक में एक ह्यूज गैप डाउन देखने को मिला, एक बड़ी गिरावट देखने को हमें मिलती है। और स्टॉक में यहाँ पर अगर देखें कल के लिए कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हम डिस्कस करने की कोशिश कर लेते हैं, जैसे ये वाला लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा जिसका ब्रेकआउट ये शेयर दे रहा है, बट यहाँ पर आपको बाइंग की ओर आप तभी जाओ जब ये इस रेंज को अपसाइड की ओर ब्रेक करे, ठीक है। ये जो रेंज रहेगी इस रेंज को ये अपसाइड की ओर ब्रेक करे तभी आप पॉजिटिव रहो। बट अगर वही गिरावट कंटिन्यू रहती है प्लस इस पर्टिकुलर लेवल को भी अगर ये ब्रेक कर देता है तो स्टॉक में एक बड़ी गिरावट कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर भी अगर देखिए साइडवेज ये थोड़ा रह सकता है। ब्रेकडाउन अगर रहा कल भी तो गिरावट जो है कंटिन्यू होगी, बट अपसाइड का अगर ब्रेकआउट मिला तो थोड़ी बहुत रिकवरी जो है शेयर करने की कोशिश कर सकता है। बट जो यूबीएस की ओर से चीज़ें कही जा रही है, जो 20% ये शेयर डाउन जा सकता है, ऐसी चीज़ें कही जा रही है, तो 900 का लेवल ब्रेक होने पर ये चीज़ें पॉजिटिव भी हो सकती है। तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए कि स्टॉक अगर 900 का लेवल ब्रेक करता है तो बिल्कुल 825 से भी 825 का टारगेट बहुत ज़्यादा ऊपर है, इससे भी कम के टारगेट यहाँ पर देखने को हमें मिल सकते हैं। तो इन पॉइंट्स के ऊपर भी आपको नोट डाउन, इन पॉइंट्स को भी नोट डाउन करके रख लेना है। तो ओवरऑल TATA MOTORS को लेकर काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हमने डिस्कस कर ली है इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। Thank you.